नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको शेयर करने वाला हूं, एक तो हमारा जो एग्जामिनेशन डेट आ चुका है कि 4 मई से लेके 10 जून तक, ये जो डेट है यानी कि आज अगर मैं बात करूं तो अपने पास पूरा जैन है, बिल्कुल पूरा जैन, फेब, मार्च, अप्रैल, चार महीने आपके पास है और चार topper की जो पूरी मैंने भी recently back to back videos बनाई उसके की पॉइंट्स कि क्या वो उन, लाइक उन्होंने स्ट्रैटेजी अपनाई टाइम टेबल के रिगार्डिंग, क्या वो अपनी स्ट्रैटेजी अपनाई उन्होंने लेजीनेस के रिगार्डिंग, क्या उन्होंने स्ट्रैटेजी अपनाई कि वो जो अपनी फिजिकल एक्टिविटी वो ठीक कर पाए उसके रिगार्डिंग, एंड नेक्स्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है कंसिस्टेंसी, उसको उन्होंने किस तरीके से बना के रखा इन चार topper. अगर मैं आपको डिटेल कर दूं, जिन्होंने पुरानी वीडियोस नहीं देखी है जाके देख सकते हैं। एक स्टूडेंट थे साइंस के हमारे, उनके मैथ्स में हंड्रेड, केमिस्ट्री में हंड्रेड, कंप्यूटर साइंस में हंड्रेड, टोटल परसेंटेज 98% उनके मार्क्स थे। अब सोचिए, उसके बाद हमारे पास लाइक कॉमर्स के टॉपर्स के लाइक, हमारी इंटरव्यू थी, उसके बाद दो आर्ट्स के topper रहे, इकोनॉमिक्स में जिनके सबसे अच्छे मार्क्स रहे। तो इन सब का निचोड़ इस वीडियो में मैं कंप्लीट आपको बताने वाला हूं, तो बिल्कुल मिस मत करना। इस चार महीने की पूरी स्ट्रैटेजी मैं आपको बताऊंगा। और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि डिस्क्रिप्शन में अनअकैडमी लर्निंग ऐप का एक लिंक है। जब आप वहां से जाएंगे तो अनअकैडमी पे, अनअकैडमी के टॉप एजुकेटर्स वहां पे क्लासेस दे रहे हैं, नाइन्थ की, टेंथ की, इलेवेंथ की, ट्वेल्थ क्लासेस की। जब आप ये क्लासेस लेंगे तो आपको समझ आएगा कि वाकई कितनी वैल्यूएबल है। तो दोस्तों इसके लिए आपको सबसे पहले कुछ देना नहीं है जब आप क्लास लेने जाएंगे, जो कि इनकी स्पेशल क्लासेस है। बस आपको करना क्या है, ऐप को डाउनलोड करना है। मेरा M J T hundred code M J T hundred, ये कोड जब आप यूज़ करेंगे तो ध्यान रखिएगा इसमें आपको मिलेगा like special classes, mock test, quizzes, सारी चीज़ें फ्री में देखने को मिलेंगी। और अगर आप लगेगा कि नहीं यार मुझे इन टीचर से पढ़ना भी है जो टेंथ के सारे टीचर्स हैं, तो जब आप ये सब्सक्रिप्शन लेंगे तो M J T hundred code use करेंगे, आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा और कुछ ही टाइम में प्राइस जो हाइक होने वाली है आप उससे बच जाएंगे। तो देर नहीं करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके आपको डाउनलोड करिए। दोस्तों सबसे पहले जो स्टूडेंट रहे करणदीप, जिन्होंने साइंस स्ट्रीम से अपनी study कंप्लीट करी, मैथ्स में हंड्रेड हंड्रेड लेके आए। मैंने उनसे बहुत समझने की कोशिश की कि एग्जामिनेशन टाइम पे वो कैसे पढ़ते थे। मैं आपको बता दूं कि देखिए, खैर ये चीज़ें मैं हमेशा स्टूडेंटों के बीच में रहता हूं तो मुझे काफ़ी कुछ आइडिया है। अभी जो चार महीने हैं आपके पास, मैं सिर्फ बात कर रहा हूं अभी की स्ट्रैटेजी पढ़ने की कैसी होनी चाहिए, लेजीनेस इसकी बाद में बताऊंगा। सबसे पहला आपको क्या करना है कि एक होता है ना, पर्सनालिटी होती है हर की, अगर ये लेटिन वर्ड है इसका परसोना, ये आपका मुखौटा होता है, चेहरा। हर स्टूडेंट का एक अपना एक चेहरा है। अगर ऐसा दुनिया में अगर आपको इंसान मिल जाए जो हर जगह एक जैसा ही है, तो मैं बता दूंगा कि वो सबसे थका हुआ इंसान है। आपकी छवि हर जगह अलग हो सकती है। मेरी खुद अलग थी। मुझे याद है जब मैं अपने अकाउंट्स के ट्यूशन में था और इको की जहाँ जहाँ पे मेरी कोचिंग होती थी, वहाँ मैं बड़ा शरारती नटखट टाइप बच्चा था।
जहाँ मैं स्कूल में था वहाँ पे लोग समझते थे कि बहुत आवारा है ये, स्कूल बहुत नहीं आता है, बिल्कुल अल्टर टाइप है। लेकिन जब मैं अकाउंट्स में आता था वहाँ शरारती पे पढ़ने वाला बच्चा था, बिकॉज मैं कभी भी क्लासेस कोचिंग के मिस नहीं करता था। स्कूल में पूरा बंक पे रहता था मैं। तो हर एक का पर्सोना अलग है। घर में बहुत एग्रेसिव था, दूसरों के बीच में बड़ा फन लविंग था। हर आपका जो पर्सनालिटी है वो हर जगह अलग-अलग होनी चाहिए। वैसे ही जब आप study करते हैं ना, तो आप सोचेंगे कि अगर मैं कंसिस्टेंसी के थ्रू लगातार पाँच घंटे की study कर लूंगा, मैं आपको कह देता हूं कोई भी स्टूडेंट आज तक कर नहीं पाया। करणदीप से मैंने यही जानने की कोशिश की, उन्होंने कहा कि सर मैं गेम्स भी खेलता हूँ, आउटडोर्स गेम्स भी खेलता हूँ, दोस्तों के साथ टाइम स्पेंड भी करता हूँ, सब कुछ करता हूँ। मैंने कभी अपना टाइम टेबल नहीं बनाया कि मुझे ये ये चीज़ें करनी है, बाउंड्री नहीं दी। मैंने क्या किया, मैंने बस एक अपना रूटीन ये बना रखा था कि मुझे एक टॉपिक चैप्टर्स कवर करने हैं, राइट। मैं अगर इस साल के शुरू में आया हूँ तो मेरे टीचर ने एक होमवर्क दिया है, तो मुझे ये अपना होमवर्क पहले कंप्लीट करना है, चाहे लर्निंग में हो चाहे न्यूमेरिकल में हो, किसी भी चीज़ में। मैं वो अपना बस step by step step by step cover करता गया और आगे बढ़ता गया। हाँ, कई बार जैसे आज मैं पूरे दिन पढ़ नहीं पाया, तो मैंने ये डिसाइड किया कि कल थोड़ा सा मैं एक्स्ट्रा पढ़ूंगा जिससे आज का भी डे मेरा कवर हो जाए। और मेरे दोस्तों एक्चुअली क्या होता है ना, जब आपके पास पूरे सात आठ महीने होते हैं तो अगर आप शुरू से फोकस्ड में चीजें लगे हुए तो चार महीने बेस्ट चले जाते हैं। और मैं जानता हूं कि जितने भी स्टूडेंट मेरा चैनल देखते हैं शुरू से, मैं गारंटी देके कहता हूं कि वो सारे अच्छे बच्चे हैं जो हमेशा किताब लेके पढ़ते हैं। और फियर हमेशा आता है, उन सभी बच्चों के दिल में फियर था, लेकिन उन्होंने एक बात कही कि ऑनेस्टी होनी बहुत जरूरी है। तो करणदीप ने मुझे समझाने की कोशिश की कि सर जब एग्जामिनेशन टाइम में मैं पढ़ता था ना, तो वहाँ पे आ, मेरा कोई बाउंडेशन नहीं था, टाइम का कोई बाउंडेशन नहीं था, मैं इन चीज़ों से आगे बढ़ता गया। फिर मैंने उनसे पूछा कि वो जो तीन घंटे एग्जामिनेशन में सौ नंबर आप लेके आ गए यार, सौ में से सौ कैसे, ये पॉसिबल कैसे था? तो उन्होंने कहा सर देखो, बच्चों को ना एक टाइम सेट करना नहीं आता। क्या करते हैं बहुत से बच्चे एग्जाम में जब जब लाइक एग्जामिनेशन बैठते हैं, पहले से ही माइंड सेट करके जाते हैं कि भैया मेरे को सेक्शन बी से जाना है या सेक्शन ए से जाना है, और वहां जाके ब्लंडर क्या हो जाता है कि बी से शुरू करना था उनको, पर बी के शुरू के चार क्वेश्चन नहीं आए, वो हड़बड़ा जाते हैं। सो ये आपको पहले से डिसाइड नहीं करना, एग्जामिनेशन में बैठेंगे तब डिसाइड करेंगे कि शुरुआत कहां से करनी है, जो सही लगा वहां से शुरुआत करो। ये चीज पहली चीज है, ध्यान रखना। दूसरी बात, अब मैं बात करता हूं ऐसे बच्चे की जिन्होंने इकोनॉमिक्स में अच्छे मार्क्स स्कोर किए। हमारे दूसरे स्टूडेंट, इन्होंने कहा कि देखो सर, थ्योरी का बड़ा सिंपल सा लॉजिक ही है कि एटलीस्ट राइटिंग आप ऐसी लिखें कि सामने वाले को समझ आए। टीचर बहुत हड़बड़ी में रहता है, उसने एक ही पेपर पचासों बार चेक करने होते हैं, उसको पता होता है क्या कहाँ लिखा है। लेकिन अगर आप सही राइटिंग नहीं डालेंगे ना, प्रेजेंटेशन स्टार्टिंग के पन्नों में सही नहीं है, वो समझ जाएगा बिल्कुल लल्लू सा बच्चा है, इसने कुछ नहीं किया। लेकिन वहीं पे अगर आप स्टार्टिंग के क्वेश्चन अच्छे कर रहे हैं, थोड़ा प्रेजेंटेबल है, तो वो समझ जाएगा अरे बच्चा गुड है। फिर आगे चल के वो बड़ा लीनियंट हो जाता है चेक करने में। अरे हकीकत है, मैंने खुद पेपर चेक करता था इंस्टीट्यूट्स के बच्चों के भर भर के, और टीचर्स मेरे दोस्त हैं, सब यही कहते हैं, सबकी यही कहानी है। बात समझो कि स्टार्टिंग में जब आप थ्योरी आप लिखना शुरू करते हो ना, तो थ्योरी के पहले पन्ने, दूसरे पन्ने, इन सब पे आप थोड़ा सा एक अपनी हैंडराइटिंग को कंट्रोल करो।
दूसरी बात, पैराग्राफ में भर भर के नहीं लिखना है कि पैराग्राफ भरे जा रहे हैं, नहीं। मैं इकोनॉमिक्स पढ़ाता था, मैं बच्चों को मार्क्स कहते देता था, मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। दस साल पढ़ाया, दस साल पेपर चेक किए मैंने। सिंपल तरीका था, मैंने अगर एक सवाल दिया चार नंबर का, मुझे चार पॉइंट चाहिए। इकोनॉमिक्स अगर है, चार पॉइंट चाहिए, ग्राफ चाहिए। ग्राफ दिया है, एक नंबर पहले दे दिए, चार पॉइंट्स मिल गए, मार्क्स दे दिए। अब वो पूरी कहानी भर दे पूरे पेज में, मुझे अगर दो पॉइंट मिले मैं दो ही नंबर दूंगा। और यही एक्चुअली रूल है। तो थ्योरी का रूल आप समझ गए कि हमारे स्टूडेंट ने बताया कैसे थ्योरी में आपको लिखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ में नेक्स्ट स्टूडेंट जो मुझे मिला, उसने बड़ी एक अच्छी बात कही, गोविंद ने, जो कॉमर्स का बच्चा था, उसने कहा कि सर ऑनेस्ट होना बहुत जरूरी है। आप एग्जाम टाइम में हजार बच्चे हैं, अब ऐसा तो जरूरी नहीं है कि हजारों के हजारों एकदम फिट होके जाएंगे, नहीं। अरे भैया, किसी को लूज मोशन आ सकता है, किसी को उस दिन हेडेक हो सकता है, किसी की उस दिन तबीयत खराब हो सकती है, कोई गिर जाता है, चोट लग जाती है, ठंड लग जाती है, कुछ भी हो सकता है। लेकिन अगर आपने अभी से लेके चार महीने नॉन स्टॉप पढ़ाई करी है तो मैं वादा करता हूं, ऑनेस्टी से बढ़ के दुनिया में कोई चीज नहीं होती। आपको अपने आप पर रिग्रेट नहीं होगा। उस टाइम आपको फील आएगा अगर मैं एग्जामिनेशन देता तो यस मैं अच्छे मार्क्स स्कोर करता, या फिर मेरी तबीयत खराब नहीं होती तो मैं सेवेंटी परसेंट नहीं होता, मैं एट्टी नाइन्टी में घूम रहा होता। लेकिन अगर आप पहले से ही उलट-पुलट कर चुके हैं तो एंड में चाहे दुनिया को झूठ बोल लो, बीमार था फलाना टीम का, दिल को पता होता है क्या कर रहे हैं। तो मेरे दोस्त ये चीज जरूर अपनानी है। टाइम टेबल अभी से आपको बनाने बैठने की जरूरत नहीं है, बस डिसाइड कर लो कि सर घर में बैठा हूं एक दिन। लाइक सदगुरु की आपने बात नहीं सुनी होगी, वो हमेशा कहते हैं कि देखिए पर्सनैलिटी, जब भी आप, आपको कुछ डिसीजन लेना हो ना, आसपास के वातावरण से दूर रहिए। अगर आप एक topper स्टूडेंट की वीडियो देख के अगर आप अपने आप को डिसाइड करेंगे, आपका टाइम टेबल में आपकी जो टो-, टोटल, अ, स्टडी आवर्स होगी वो कम से कम पंद्रह घंटे की होगी। अगर आपने किसी topper से मिलके अगर आप टाइम टेबल बना रहे हो तो मिनिमम पंद्रह घंटे, और एक ऐसे बच्चे से मिल रहे हो जो पूरे साल उसने पढ़ाई करी ही नहीं, तो आपका टाइम टेबल सिर्फ सेवन आवर्स होगा। ये मैं कहता हूं आपसे, मैंने इतनी चीज़ें पढ़ी हैं, इतना कुछ समझा है, इतनी वीडियोस देखी हैं महान महान लोगों की, मुझे समझ आ गया है कि अगर एक स्टूडेंट टाइम टेबल बना, और आप बताना अगर गलत बोल रहा हूँ, अगर सही बोल रहा हूँ तो यस लिखना कमेंट में कि राइट है सर। तो इन बाहरी जो अट्रैक्शन है उनसे दूर होके आराम से एक दिन रिलैक्स करो यार। इतना दिन रिलैक्स किया ना, एक दिन और दिया, रिलैक्स करो, बैठो, समझो कि यस मुझे क्या करना है। आराम से, कोई फालतू की चीजें जैकेट वैकेट उतार दो, सिर्फ टी शर्ट्स आराम से एक बहुत कंफर्टेबल रूम में बैठो, सोचो कि यार व्हाट नेक्स्ट, क्या रेजोल्यूशन लूं इस नए साल में, क्या करना है, ऐसा ऐसा कुछ बताओ। और नए साल का रेजोल्यूशन पे चाहिए तो आने वाले नेक्स्ट टॉपिक पे मैं वीडियो बना दूंगा, अभी नेक्स्ट ही वीडियो मिल जाएगी। तो ये चीज़ लो आप कि मेरे को डिसाइड करना है। तो आई होप दोस्तों ये सारी चीज़ें आपने समझ ली होंगी कि क्या करना है। बस मैं चाहता हूँ कि आप अच्छे मार्क्स गेन करें, क्योंकि एग्जाम में मार्क्स बहुत इंपॉर्टेंट है यार। बात की कही बातें हैं, पता है सबसे बड़ी, मैं क्या बोलूँ, मुझे भी गाली देना मन कर रहा है, but this is a reality कि जब एग्जामिनेशन आता है ना, मेरे से लेके आप तक की कहानी बता रहा हूँ और हर टीचर की, एग्जामिनेशन टाइम में सपने तारे ज़मीं पे, थ्री इडियट्स, ऐसी फिल्में देखने का मन करता है जहां पे number doesn't matter, matter only skills. और एग्जामिनेशन खत्म हो गया ना तो तारे ज़मीं पे doesn't matter, matter only college marks, यही चलता है। नेपोलियन की एक सबसे बड़ी लाइन है कि अगर कोई रूल आपको पसंद ना हो तो उसकी निंदा मत करो, वहां पहुंचो और उस रूल को चेंज कर दो। तो वहां पहुंचने के लिए आपको नंबर की ज़रूरत होगी। ज़्यादा बहसबाजी मैं नहीं करूंगा, बस इतनी सी बात कहूंगा कि पढ़ना शुरू कर दो, सिर्फ चार महीने आपके पास। धन्यवाद आज की इस वीडियो में अच्छा लगा हो दबा के लाइक करना इस वीडियो पे कि हौसला बढ़े कि आपके लिए और अच्छी अच्छी वीडियोस बना पाऊँ। और दोस्तों अनअकैडमी लर्निंग ऐप्स डिस्क्रिप्शन में है, जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद।